जय हिंद फ्रेंड्स, तो हम आपके लेकर आए हैं क्लास 11 सब्जेक्ट इंग्लिश का एनुअल एग्जामिनेशन 2030 का क्वेश्चन पेपर। ये क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन पेपर ही आपके एनुअल एग्जाम 2023-24 में आपको दिखने वाला है। इसमें जितने क्वेश्चन है वो आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पेपर कोड यहाँ पर हमारा है एम आर दो सौ पचास, कितना है? एम आर दो सौ पचास हमारा पेपर कोड है। ये क्वेश्चन पेपर हम लोग पूरा देखने वाले हैं, इसमें किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और कैसे क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना होगा। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ में हम आपको बताएंगे इसकी PDF आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्ट क्वेश्चंस को देखेंगे, इसके बाद धीरे-धीरे सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहला क्वेश्चन है the adventure of is written by. तो एडवेंचर इज रिटन बाय, तो एडवेंचर किसके द्वारा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी जयंत नार्लीकर के द्वारा। किसके द्वारा? जयंत नार्लीकर के द्वारा। यहाँ आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, Jayant Narlikar, option A correct हो जाएगा। नेक्स्ट है what is the meaning of Kyang. क्या है? What is the meaning of Kyang. तो व्हाट इज द मीनिंग यानी क्यांग का क्या मीनिंग है। तो यहाँ पर जितने ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कोई मैच नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आंसर आप लोग ए वाला करेक्ट कर लीजिए, एक बार इसको आप लोग क्रॉस चेक कर लीजिएगा, क्योंकि जिसका क्यांग का जो मतलब है इसमें आपको कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है what is the name of the train by which professor Goethe was travelling. तो कौन सी ट्रेन थी यहाँ पर? Deccan Queen, Rajdhani express, Jijamata express, Shatabdi express. तो वो कौन सी थी? वो थी जीजा माता एक्सप्रेस। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा, जीजा माता एक्सप्रेस। नेक्स्ट है what did the sign in the zoo Alaska read. क्या है? What did the sign in the zoo in Alaska read? Animal, lion, the world most dangerous animal, warning. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा the world most dangerous animal, option C आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है हु वाज तूतानखुमान। क्या है? Who was Tutankhamun? A geologist, a scientist, an Egyptian king, a historian. तो ये क्या है? ये है एन इजिप्टियन किंग। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the dog ran very fastly, which word in the above sentence is an error. तो यहाँ पर दी रॉन्ग, यहाँ पर क्या हो जाएगा? The dog run very fast होगा, यहाँ पर आपको फास्टली दिया गया है। तो यहाँ पर रॉन्ग क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर रॉन्ग आपका हो जाएगा फास्टली। क्या हो जाएगा? फास्टली। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? फास्टली, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, the phrase man of letters means, the phrase man of letters means. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? The phrase of, यहाँ पर the phrase man of letters का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है स्कॉलर्स। क्या होता है? स्कॉलर्स। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा? स्कॉलर, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the synonym of except is. तो यहाँ पर एक्सेप्ट का जो सिनोनिम है, कोई भी यहाँ पर एक्सेप्ट इसका सिनोनिम नहीं है। तो यहाँ पर एक्सेप्ट, यहाँ की एक्सेप्ट की जगह आप लोग यहाँ पर कोई भी ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है जो एक्सेप्ट का सिनोनिम हो। तो यहाँ पर इसे छोड़ देंगे एक्सेप्ट का सिनोनिम। इसके बाद नेक्स्ट है एंटोनिम ऑफ इंक्लूड, यानी इंक्लूड का एंटोनिम क्या है? इंक्लूड का एंटोनिम आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इंक्लूसिव, एक्सक्लूड, डिस्ट्रक्ट, अबस्ट्रैक्ट। तो क्या हो जाएगा इसका एंटोनिम? क्या हो जाएगा इसका एंटोनिम? हो जाएगा एक्सक्लूड। क्या हो जाएगा? एक्सक्लूड, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है a piece of land surrounded by water. A piece of land surrounded by water, pond, pool, sea, island. तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आइसलैंड। क्या हो जाएगा? आइसलैंड, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, आइसलैंड। क्या हो जाएगा? आइसलैंड। नेक्स्ट है after how many years were Joe and Susan blessed with a child. तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा ट्वेंटी ईयर। क्या हो जाएगा? Twenty year. Option number D आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है who passed the city gate. तो who passed the city gate क्या हो जाएगा? एन इडियट। क्या हो जाएगा? एन इडियट, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है who did the chief of builders blame. तो who is the chief of builders blame, तो क्या हो जाएगा? दी वर्कमैन। क्या हो जाएगा? दी वर्कमैन। क्या हो जाएगा? दी वर्कमैन। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Mister Darling was dot dot Mrs S. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? An old friend, an old acquaintance, a maternal sister, a distance relative. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा एन ओल्ड एक्वेंटेंस। क्या हो जाएगा? एन ओल्ड एक्वेंटेंस, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Mrs Fitzgerald is a dot dot Mister person Pearson. तो आप mister Mrs Fitzgerald is a neighbour of Mrs Pearson. यहाँ पर क्या हो जाएगा? नेबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नेबर, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर after what age did the poet relative that he had lost his childhood. क्या है? After what age did the poet relative that he had lost his childhood. तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? Ten year, eleven year, twelve year, thirteen year. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? इलेवन ईयर। क्या हो जाएगा? इलेवन ईयर, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the poem the voice of the rain is an conversation between poet and mountains, poet and rain, rivers and trees, words and mountains. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो पोएट के बीच हो रही थी और रेन के बीच में बातें हो रही थी, कन्वर्सेशन हो रही थी। तो यहाँ पर हो जाएगा पोइट एंड रेन। क्या हो जाएगा? पोइट एंड रेन, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है who is the poet of the poem childhood. Who is the poet of the poem childhood क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मार्कस नेटिन। क्या हो जाएगा? मार्कस नेटिन। क्या हो जाएगा? मार्कस नेटिन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा, मार्कस नेटिन। नेक्स्ट है who are the Betty and Dolly in the poem. क्या है? Who are the Betty and Dolly in the poem. तो क्या हो जाएंगी? तो ये हैं पोइट्स की मदर्स कजिन। क्या है? Poets mother's cousin. यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा, सी वाला करेक्ट हो जाएगा, पोइट्स मदर्स कजिन्स। इसके बाद which figure of speech is used in sleek as a lizard. तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा जो फिगर ऑफ स्पीच है, ऑक्सीमोरन है, पर्सोनिफिकेशन है, सिमली है, मेटाफोर है। तो यहाँ पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है? तो यहाँ पर सिमिली फिगर ऑफ स्पीच है। क्या है? सिमिली फिगर ऑफ स्पीच है। इसके बाद हमको सेक्शन ए दिखता है जो रीडिंग का पोर्शन होता है। अब हम लोग सेक्शन ए रीडिंग के पोर्शन पर आते हैं। तो यहाँ पर क्या क्वेश्चन दिया गया है? Read the following passage carefully and answer the questions that follow. यहाँ पर आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उस पैसेज के आधार पर आपको क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। जैसा पहले पैसेज है, Gandhi ji was the view that handicraft and cottage industries particularly handloom weaving and hand spinning were the most effective corrective measures to control India's grinding property poverty. तो यहाँ पर आपको ये पैराग्राफ देके आपको इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? How could India poverty be removed according Gandhi ji. इसके बाद यहाँ पर आपको बी क्वेश्चन दिख जाता है, What were Gandhi's views with regard to handicraft and cottage industries. इसके बाद सी क्वेश्चन हमको इसी में दिखता है, why did Gandhi ji revive the spinning wheel. इसके बाद डी हमको इसी में दिखता है, find the opposite meaning of prosperity in the passage. दूसरा है find the word which has similar meaning of additional in the passage. तो यहाँ पर आपको चार क्वेश्चन दिए जाते हैं जिस पैसेज के आधार पर आपको सॉल्व करने होते हैं। इसके बाद सेक्शन बी आ जाता है। सेक्शन बी में हमको राइटिंग के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। कैसे राइटिंग क्वेश्चन देखने को मिलते हैं? पहला है write an article on any one of the following topics in about hundred to one fifty words में आपको एक आर्टिकल लिखना है। Your vision of India in 2030, hazard of polythene bags, pollution problem in India, the clean India mission. तो ये आपको चार टॉपिक दिए गए हैं, उन चार टॉपिक में से किसी एक पर आपको ए से लिखना है, यानी कि आर्टिकल लिखना है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन हमको दिख जाता है, write a letter to the editor of newspaper to draw the attention of Nagar Nigam to the insanitary condition of your locality. अथवा अगर आपको ये नहीं आता तो दूसरा कर सकते हैं, write letter to district magistrate making complaint about electric tripping in your town which creates hurdles in your studies. तो इन दोनों टॉपिक में से आपको किसी एक पर लेटर लिख सकते हैं। इसके बाद सेक्शन ही आ जाता है ग्रामर का, जो आपको करना होगा, कॉपी में लिखना होगा। Choose the correct following sentence, choose the change the following sentence into indirect speech. You said to me I am much tired. यहाँ पर बन जाएगा you told me that. I देखिए किसके अनुसार चेंज होगा, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। सब्जेक्ट क्या है यू, तो यू हो जाएगा यू, यानी कि अब क्या होगा, पास्ट टेंस की सहायक क्रिया लगी, क्या लगी, पास्ट टेंस की सहायक क्रिया लगी, तो you were, क्या लग जाएगा, you were much tired. इसके बाद बी क्वेश्चन है, combine the following sentence as directed. They are going to Agra, they went to see the Taj Mahal. तो इसे सिंपल सेंटेंस में आपको बदलना है। इसके बाद नेक्स्ट है change the following as directed, तो आपको पैसिव वॉइस में बदलना है। He sang a beautiful song, तो ए ब्यूटीफुल सॉन्ग आपका बन जाएगा सब्जेक्ट। इसके बाद सैंग है, यानी कि अगले टेंस की सहायक क्रिया लेगा। तो यहाँ पर कि a beautiful song was sing by him, क्या हो जाएगा, sang by him, sung by him हो जाएगा, क्योंकि सिंग सैंग संग होता है, तो संग बाई हिम हो जाएगा। अथवा अगर आपको ये नहीं कर सकते दूसरा कर सकते हैं, Calcutta is the biggest city of India, तो आप ये वाला कर सकते हैं, दोनों में से आप कोई एक कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर डी का, इसी का पार्ट है correct any one of the following sentence. My trousers are dirty अथवा I am an university student, तो यहाँ पर हो जाएगा I am a university student हो जाएगा, एन की जगह ए हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है use any one of the following pairs of your words in your own sentence, तो यहाँ पर हो जाएगा पेन पेन एक्सेप्ट एक्सेप्ट।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, translate the following into English को आपको ट्रांसलेट करना है। पहला है, बाबर दिल्ली का बादशाह था, वह सिंह की तरह बहादुर और बलवान था, लेकिन हृदय फूलों की तरह कोमल था। एक बार उसका सबसे बड़ा पुत्र हुमायूं बीमार पड़ा, उसके बचने की कोई आशा ना रही। दूर दूर से हकीम बुलाए गए, फकीरों ने रोगी के लिए दुआ की, किंतु किसी तरह का लाभ नहीं हुआ। इसके बाद सेक्शन डी आ जाता है, जो आपका लिटरेचर का होगा, जो आपकी क्वेश्चन आपके जो पेपर है उससे आपको दिखेगा। पहला क्या क्वेश्चन है, answer the following question about forty words में आपको आंसर देना है। पहला है, who was King Tut, what happened with him, what was the effect of green movement, who was Rajendra Deshpande. तो तीन क्वेश्चन हैं, आपको इनमें से किसी दो क्वेश्चंस को आपको आंसर देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन आता है, answer the following questions in about eighty word any one, यानी कि आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं यहाँ पर। देखिए पहला क्वेश्चन है, write the character sketch of author's grandmother अथवा describe the narrator's journey on the Silk Road to Mount Kailash. इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, read the stanza and answer the questions below it. पहला है, when did my childhood go, was it the day I ceased to be eleven, was is the time I realised that hell and heaven could not be found in geography. तो ये आपको स्टेंजा दिया गया है, उस स्टेंजा को पढ़ के आपको इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। जैसा पहला है, name the poem and the poet of the above lines, when did the poet think his childhood ended, what does childhood her donate. तो आपको ये पैराग्राफ दिया गया, इस पैराग्राफ को पढ़ना है। इसके बाद इन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन आ जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, give the central idea of any one of the following questions. तो आपको यहाँ पर सेंट्रल आइडिया देना है, childhood, voice of the wren, the laburnum top. तो इन तीनों में से आपको किसी एक का सेंट्रल आइडिया देना है। नेक्स्ट है, answer the following question about forty words. दो क्वेश्चंस आपको एनी टू के आंसर देने, तीन क्वेश्चन आपको दिए गए। Who is Dorries, how does she trouble her mother, why did Joe Morgan standing waiting for Andrew Manson at midnight, why did the narrator go to forty six Marconi Street. तो यहाँ पर आपको तीन क्वेश्चन दिए गए, उनमें से किसी एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। इसके बाद लास्ट हमारा क्वेश्चन बचता है question number eleven, answer the following question about eighty words में आपको आंसर देना है। पहला है narrate the tale of Maloney, क्या है, narrate the tale of Malone city in your own words अथवा compare and contrast the two cousins आराम एंड मुराद। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आपको दो पैराग्राफ, दो क्वेश्चन दिए गए, सॉरी इसमें आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है, वो भी कितने वर्ड्स में देना है, 80 वर्ड्स में आपको इसका आंसर देना रहेगा। तो ये आपका क्लास इलेवन का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर था जो हमने आपके साथ साझा किया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। और पेपर का जो पैटर्न है तो यहाँ पर बदल चुका है, कहीं कहीं पर पाँच जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस नहीं आते हैं, थोड़े ही आते हैं। तो यहाँ पर आपको बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो जहाँ पर बीस का चलता है और जिनके लिए भी इम्पोर्टेंट है, जिनके यहाँ भी बीस नहीं चल रहे हैं तो उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।